गुड आफ्टरनून, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। 2011, 2012, 2013, 2014 इन सब के बीच दोस्तों काफी सारे ऐसे टोकन लॉन्च हुए हैं जो कि लोगों को दोस्तों 10-10, 20-20 हजार, 30-30 हजार एक्स वाले रिटर्न करोड़पति मतलब मल्टी बिलियनर मिलियनर बना गया है। बट इन सभी के बीच जैसे कि मैंने बताया कि 2010, 11, 12, 13 के अंदर कुछ ऐसे टोकन जो कि बहुत बड़ी, यहां पर अगर मैं बात करूं टोकन से, आज के टाइम पे भी वो उस लेवल का रिटर्न दे नहीं पाया है। आज हम इस वीडियो पे एक कॉइन की डिस्कशन करने वाले हैं जो कि दोस्तों बिटकॉइन का, अगर हम बात करोगे बिटकॉइन का साथ ही इथेरियम का साथ ही आप कह सकते हो, क्योंकि उस टाइम के सभी प्रोजेक्ट ने उस लेवल का पंप दे दिया, बट ये पीछे क्यों रह गया है, इसके ऊपर डिटेल में बात करेंगे। जी हाँ, आपके पोर्टफोलियो में 101% होगा मुझे जहां तक लगता है। एंड ये टोकन आने वाले दिनों पे मोस्ट आपको अगर सब कुछ सही होता है तो आप डेफिनेटली एक मल्टी बिलियनर बन सकते हो। आज भी इस टोकन में उतना पोटेंशियल है। तो चलिए दोस्तों बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं एंड देखते हैं क्या फ्यूचर है दोस्तों इस कॉइन के बारे में, XRP के बारे में डिटेल में बात करेंगे। ठीक है, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं थोड़ी बहुत मार्केट की अपडेट। करंट टाइम में जब ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ बीटीसी वही इक्यावन हजार नौ सौ बावन हजार के आसपास चल रहा है, यानी कि अच्छी खासी प्राइस जोन पे है। बात करते हैं इथेरियम की, तो इथेरियम आप देख सकते हो भाई अट्ठाईस सौ पैंतीस डॉलर के ऊपर आ चुका है, बीएनबी 360 डॉलर पे आ चुका है, एक्सआरपी एडीए अगर आप देखते हो यहाँ पर काफी बूम आ चुका है इन सब टोकन पे। ठीक है, एंड अगर हम बात करते हैं यहाँ पर बिटकॉइन की डोमिनेंस, तो थोड़ी सी बिटकॉइन की डोमिनेंस में फर्क आई है 0.5% की। ठीक है, अब क्यों यहाँ पर बता रहा हूँ, जैसे देख सकते हो अभी 51% डोमिनेंस ही है बिटकॉइन का, ये 51.4549 था। ठीक है, तो एवरी 4 आवर में, एवरी 4 घंटे में यहाँ पर फंडिंग रेट चेंज होता है, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर मार्केट की सिनेरियो थोड़ी बहुत बदलती है। बट बीटीसी के बाद अगला पल्ला हमको यहाँ पर दिख रहा है भारी क्या है, इथेरियम की। अब इथेरियम की इतनी पल्ला भारी होने के पीछे का रीजन क्या है, अब बिटकॉइन का ईटीएफ तो अप्रूव हो गया, अब मार्केट में नया चर्चा, मार्केट में नई हाइप बन रही है कि इथेरियम का स्पॉट ईटीएफ अप्रूव होने वाला है, तो इसीलिए बिटकॉइन के पीछे सबसे ज्यादा ऊपर जाने वाला टोकन अभी इथेरियम लग रहा है। और इथेरियम के पीछे काफी सारे टोकन हैं। हम स्पेशली बात करेंगे एक्सआरपी रिपल को लेके क्या कुछ चल रहा है, आपकी इन्वेस्टमेंट को ये क्या करोड़ों में बदलने वाला है। तो वन बाय वन डेटा देखेंगे एंड समझेंगे। जैसे कि दोस्तों आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, अगर मैं सबसे पहले एक्सआरपी रिपल की स्टोरी की बात करूं, इसके पीछे की कहानी की बात करूं कि क्या कुछ हुआ है, तो एक्सआरपी रिपल दोस्तों आज नहीं, इसके पीछे जो इन्वेस्टर आप देख सकते हो लगभग सत्तारह, सोलह से सत्तारह बड़े-बड़े कंपनीज है। ठीक है, अब यहाँ पर सबसे पहली इन्वेस्टमेंट एक्सआरपी रिपल पे हुई थी 2013 पे। ठीक है, 2013 अप्रैल महीने पे एक्सआरपी रिपल की फाउंडेशन बनी थी।
देन अगर आप देखोगे 2013 पे इन्वेस्टमेंट आया, 2013 पे फिर से इन्वेस्टमेंट आया, फिर 2013 नवंबर पे, 2014 पे एक बार इन्वेस्टमेंट आया, 2015 पे एक बार यहाँ पर इसकी इन्वेस्टमेंट फंड रेजिंग हुई, देन 2015 पे, 16 पे, 19 पे। अब यहाँ पर 19 पे आखिरी फंड रेजिंग हुआ था जो कि बहुत बड़ी अमाउंट हो जाती है, लगभग 200 मिलियन डॉलर की फंड को रेज किया गया था, ठीक है, वैल्यूएशन 9.8 बिलियन डॉलर का। अब यहाँ पर आपको ये देखना पड़ेगा लगभग वैल्यूएशन 9.8 यानी कि 10 बिलियन डॉलर की वैल्यूएशन पे एक्सआरपी रिपल की लगभग 300 मिलियन डॉलर की फंड को रेज किया गया था, वो भी अप टू 2019 तक। कॉइन लॉन्च कब हुआ था दोस्तों, अगर हम देखते हैं कॉइन लॉन्च हुआ था 2013 पे। सेम थिंग मैं आपको यहाँ पर थोड़ी दिखा देता हूँ, ठीक है। जैसे कि देख सकते हो इथेरियम 2014 पे यहाँ पर आया मार्केट पे, एंड देन अगर हम बात करेंगे एक्सएलएम अगर आप देखोगे 2015 पे आया, आईओटी है 2015 पे आया। इनमें अगर आप देखोगे पंद्रह पंद्रह हजार एक्स, टेन टेन थाउजेंड एक्स, इस तरीके से अगर आप आओगे बी एन बी, इन सब में आपको बहुत हाई लेवल का पंप लाइक बीटीसी का आज आप देख सकते हो। बट ये सब कॉइन टाइम टू टाइम समय के साथ बहुत पैसा दे चुके हैं लोगों को, मल्टी बिलियनर बना चुके हैं। बट जैसे कि मैं बात कर रहा था, इन पे एक्सआरपी एक ऐसा टोकन है जो भाई अभी भी नीचे पड़ा हुआ है। इसके एनालिटिक्स के ऊपर मैं अगर बात करता हूं तो जैसे कि यहाँ पर आपको क्लियर कुछ चीजें समझ में आ जाएंगी, मैं आपको दिखा दे रहा हूं, आई थिंक सो। हाँ, आप देख सकते हो 2017 पे एक बार एक्सआरपी रिपेल पैंतीस हजार परसेंटेज का पंप दिया था लगभग 2.8 डॉलर पे जाके, एंड उसके बाद अगर हम बात करते हैं लगभग साढ़े तीन डॉलर तक गया, उसके ऊपर एक्सआरपी रिपल बढ़ा नहीं। अब 2017 के बाद से इसमें कंटिन्यूअसली डंप हो रहा है। अब रीजन क्या है तो उसके बारे में थोड़ी बात करते हैं, इसका फ्यूचर क्या हो सकता है उसके ऊपर बात करते हैं। तो जैसे कि हमने यहाँ पर एक चीज देखी कि 2019 पे यहाँ पर आखिरी फंड रेजिंग हुई थी, एंड यहाँ पर कुछ डिटेल्स आपको देखना पड़ेगा लाइक एक्सआरपी रिपल की पिछली कहानी, ठीक है। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हो क्लियरली एक्सआरपी रिपल पे 2020 पे यहाँ पर end of December 2022 a civil action was filed at the end, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो एक्सआरपी रिपल टोकन के ऊपर, इसके कंपनी के ऊपर fund Ripple platform facilitate money transfer for retail and a civil action was filed. यहाँ पर इनके ऊपर एक केस फाइल किया गया, लॉसूट फाइल किया गया। देन इसको लेके अगर हम बात करते हैं 2023-24 के अंदर काफी बड़ी चर्चा रही मार्केट में कि एक्सआरपी रिपल यहाँ पर नो मोर सिक्योरिटीज यहाँ पर, बट फाइनल जजमेंट अगर आप देखते हो एक्सआरपी रिपल की यहाँ पर एंड ऑफ अगर हम बात करेंगे अप्रैल 29 2024 को, ठीक है। यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो remaining legal action must be completed by April 29 2024. The process of discovery यहाँ पर अगर SEC will seek for the remaining legal action, ठीक है। अब यहाँ पर आ, हम सभी को पता है कि अप्रैल महीने में बिटकॉइन की हाल्विंग होने वाली है एंड अप्रैल महीने में यहाँ पर आ, फाइनल डिसीजन आने वाला है फ्रॉम कोर्ट के तरफ से। अगर हम बात करेंगे यूएस सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ने जो यहाँ पर लॉसूट फाइल किया है अगेंस्ट एक्सआरपी रिपल की, तो यहाँ पर बहुत एक हाई लेवल का चांस बन जाता है कि एक्सआरपी रिपल अगर अप्रैल महीने में विन कर जाता है तो आने वाले समय पे, जैसे कि यहाँ पर प्रेडिक्ट किया जा रहा है कि एंड ऑफ 2024 1.8 डॉलर तक जा सकता है या फिर पोटेंशियली लगभग 3 डॉलर तक भी जा सकता है एंड उम्मीद है ये कर पाएगा। अब इसके पीछे का रीजन क्या है तो मैं वो भी आपको दिखा देता हूं। इसकी आ, मतलब यूटिलिटी फंक्शन के ऊपर बाद में बात करेंगे, बट यहाँ पर अगर हम ग्लोबल क्रिप्टो मार्केट पे आते हैं, जैसे कि आप एक चीज देख सकते हो, बिटकॉइन के बाद इथेरियम, आप यूनिटी को छोड़िए, बीएनबी सोलाना एक बहुत बड़ी कम आ, बन चुकी है आज के टाइम पे। Then XRP ripple की बात करेंगे, आज के टाइम पे भी एक्सआरपी रिपल की वैल्यू क्या चल रही है, वो भी इसका मार्केट कैप मात्र 30 बिलियन डॉलर, ठीक है। फंड रेज किया गया था आज से लगभग 5-6 साल पहले, अगर आप देखोगे वैल्यूएशन था लगभग 10 बिलियन डॉलर की। आज, आज भी अगर हम देखते हैं मार्केट की होल मार्केट कैपिटलाइजेशन है एक्सआरपी रिपल की 30 बिलियन डॉलर की। अब यहां पर बात करते हैं एक्सआरपी की फ्यूचर क्या होने वाला है एंड क्या हो सकता है। तो जैसे कि देख सकते हो sol अभी 49 बिलियन पे चल रहा है एंड अगर हम बात करते हैं एक्सआरपी रिपल इथेरियम से भी पुराना टोकन है, ठीक है। एंड इथेरियम 2014 पे आया, एक्सआरपी रिपल 2012-13 पे आया एंड उससे प्रीवियस टोकन होके आज ये 30 मिलियन डॉलर पे चल रहा है, सॉरी 30 बिलियन डॉलर पे चल रहा है। एंड इथेरियम की आज की प्राइस की बात करते हैं, लगभग इसका 10 गुना से ज्यादा है, लगभग 350 बिलियन डॉलर का मार्केट कैप को अचीव करके रखा है। तो पॉसिबल तो दोस्तों यहां से हाई से हाई कि एक्सआरपी रिपल जो आज 0.5 डॉलर पे चल रहा है, ये 300, 400, 500 डॉलर का भी यहाँ पर, आ, 500 बिलियन डॉलर का भी मार्केट कैप को अचीव कर सकता है आने वाले 2, 4, 4 साल, 8 साल, 10 साल बाद ये चीजें होता हुआ दिख सकता है। क्योंकि यहाँ पर बात करेंगे इसके पीछे का जो टीम है एंड जो डेवलपमेंट चल रही है, सिर्फ और सिर्फ एक ही कहानी है कि लॉसूट फाइल एंड जो US security exchange of commission and court case को लेके जो कुछ चल रहा है, वही एक बड़ी रीजन है कि ये कॉइन उस लेवल पे ग्रोथ आ नहीं पाया इतने सालों में। एंड आने वाले फ्यूचर में डेफिनेटली यहाँ से 10, 20, 30, 40 एक्स रिटर्न हमें देखते हुए मिल सकता है। क्योंकि अगर हम बात करते हैं आज जो एक्सआरपी रिपल का मार्केट कैप है, ये सिर्फ सिर्फ इथेरियम का मार्केट कैप को भी अचीव कर लेता है, तो लगभग 12 से 15 एक्स रिटर्न हमको मिल जाएगी। एंड ये चीजें डेफिनेटली होता हुआ दिख सकता है आने वाले कुछ सालों के अंदर। तो जो लोग एक्सआरपी रिपल को एक लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करके रखे हैं, एक लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहते हैं, डेफिनेटली वो एक अच्छी खासी तगड़ी प्रॉफिट पे जा सकते हैं। तो भाई जैसे कि मैं बात कर रहा था एक्सआरपी रिपल की यूज केस क्या है, तो जैसे कि आप देख सकते हो एक्सआरपी रिपल की बात करेंगे तो ये मल्टी सेक्टर यूज केस है। फाइनेंशियल सेक्टर में अगर हम बात करेंगे पेमेंट सेटलमेंट करने में, वो चाहे इंटरनेशनल हो, क्रॉस बॉर्डर हो, बॉर्डर हो, कहीं पर भी अगर बात करते हैं, ये एक बहुत बढ़िया अल्टरनेटिव है एंड बहुत बड़ी कंपनी है ये, जो कि बैंकिंग से डायरेक्ट रिलेट करता है, बैंक बड़े-बड़े बैंक से डील करता है, उनके साथ इनका पार्टनरशिप से। एंड दूसरी बात करेंगे जैसे कि ऑलमोस्ट इसी तरीके का प्रोजेक्ट, जैसे कि मैंने आपको बताया कि आने वाले वीडियो पे हम इन सभी के ऊपर डिस्कशन करेंगे। केडानो, पोल्काडॉट, जेटा चेन जो रिसेंटली लॉन्च हुआ है, सतोशी वीएम जो रिसेंटली लॉन्च हुआ है एंड निबिरू कॉइन जो निबिरू चेन ये लॉन्च होने वाला है। ठीक है, ये सभी के सभी काफी तगड़े प्रोजेक्ट हैं जो कि आपको अच्छी खासी रिटर्न दे सकते हैं। तो भाई आज के वीडियो को यहीं पे क्लोज करते हैं, बहुत जल्द नेक्स्ट वीक मिलेंगे, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, नमस्कार।